Hello students, welcome in Education Point. आज हम देखेंगे what is the pinocytosis phenomena क्या है और phagocytosis फिनोमिना क्या है। ओके, Pinocytosis Cell drinking. जब लिक्विड कंटेंट्स सेल के अंदर जाते हैं, जब लिक्विड कंटेंट सेल के अंदर जा रहे हैं तो हो ये भी एंडोऑस्मोसिस रही है, ये भी एंडोऑस्मोसिस रही है। ओके, अब क्या डिफरेंस है? जब लिक्विड पार्टिकल्स सेल के अंदर जा रहे हैं उसको बोलेंगे सेल पीनोसाइट्स। ओके, अब ये वाली फिनोमिना, जब सॉलिड पार्टिकल सेल के अंदर जा रहे हैं उसको बोलोगे phagocytosis वाली फिनोमिना। तो पिनोसाइटिस को क्या मैं Cell drinking बोल सकती हूँ? पानी पानी पीते हैं ना तो Cell drinking, cell P रही है। ये वाली फिनोमिना cell eating, सेल खा रही है तो सॉलिड पार्टिकल होना चाहिए, ठीक है। यहाँ पे अगर आप देखोगे फाइनली हो क्या रहा है, सेल के बाहर क्या होगा, सेल के बाहर कौन सा फ्लूइड होता है, एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड होता है। तो एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड से सेल के अंदर जब लिक्विड कंटेन आएगा तब आप इसको बोलोगे Pinocytosis. ठीक है, वही हो रहा है यहाँ पे। जब फ्लूइड पार्ट पार्टिकल्स या fluid part extra cellular fluid से इंट्रासेलुलर फ्लूइड में आ रहा है, सेल के अंदर आ रहा है, तब आप उसको बोलोगे Pinocytosis. Pinocytosis किस फिनोमिना से हो रहा है? पीनोसोम, पीनोसोम के थ्रू होगा। ठीक है, यहाँ पे किसको थ्रू होगा? फाइगोसोम। ठीक है, ऐसी सेल को फैगोसाइटिक सेल भी कहते हैं। आपकी बॉडी के अंदर एग्जांपल डब्ल्यूबीसी। ठीक है, डब्ल्यूबीसी आपकी फैगोसाइटिक है, उनमें से कौन सा वाली डब्ल्यूबीसी है? न्यूट्रोफिल्स है आपकी, मोनोसाइट है आपकी, ओके, फैगोसाइटिक है। तो ये फैगोसाइटिक क्या मतलब होता है कि ये एंटीजन को पकड़ पकड़ के जहाँ पे उनको पैथोजन मिल रहे हैं या एंटीजन मिल रहे हैं उसको पकड़ पकड़ के ग्रैब कर लेती है, खा लेती है। ओके, तो फैगोसाइटिक नाम है उनका। यहाँ पे एक देखोगे, एक बार जब लिक्विड पार्टिकल सेल के अंदर आ गया वो कभी बाहर नहीं जा पाएगा। तो यहाँ पे एक्सोऑस्मोसिस जैसी कोई चीज़ नहीं है, एक्सोसाइटोसिस जैसी कोई चीज़ नहीं है, यानी cells के अंदर एक बार वाटर आ गया तो भले ही वो वैक्यूल में स्टोर हो जाए, अगर एक्स्ट्रा अमाउंट होगा तो वैक्यूल में स्टोर हो जाता है सेल के अंदर, लेकिन बाहर नहीं जाएगा। ये है कि इसमें सॉलिड पार्टिकल्स अंदर क्या होंगे, डाइजेस्ट हो जाते हैं। अमीबा को देखो, अमीबा क्या करता है, अपना फूड पार्टिकल को ग्रैब करने के लिए पहले सीडोपोडिया बनाता है, सीडोपोडिया बनाने के बाद फूड वैक्यूल बना लेता है। फूड वैक्यूल के अंदर ना एंजाइम रिलीज होते हैं। एंजाइम कौन रिलीज करता है? लाइसोसोम्स एंजाइम रिलीज करता है। लाइसोसोम के पास होते हैं हाइड्रोलाइटिक एंजाइम। हाइड्रोलाइटिक एंजाइम से ये जो सॉलिड पार्टिकल्स है, है ना, कोई प्रे हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, इसका पार्टिकल्स वो डाइजेस्ट हो जाएगा। ठीक है, डाइजेस्ट होने का मतलब है is converted into a simplest form, ताकि ये इसका इसकी सेल इसको एब्जॉर्ब कर सके, इसकी सेल इसको एब्जॉर्ब कर लेगी।
That's finally ये कुछ एक्सक्रीटरी वेस्ट भी तो निकालेंगे ना बाहर। ओके, डाइजेशन हो गया इनका, एब्जॉर्प्शन भी हो गया, अब कुछ एक्सक्रीटरी वेस्ट बाहर निकालेंगे। जब ये एक्सक्रीटरी वेस्ट बाहर निकालते हैं तब इस फिनोमिना को बोलोगे आप एक्सोसाइटोसिस। एक्सोसाइटोसिस आपको यहाँ देखने के लिए नहीं मिली थी Pinocytosis में, मैंने बताया कि एक्स्ट्रा अमाउंट होगा तो वो वैक्यूल में स्टोर हो जाएगा, बाहर नहीं निकलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो वेस्ट है उसको तो बाहर निकालेंगे ना, तो यहाँ पे एक्सोसाइटोसिस वाली फिनोमिना होगी, यहाँ पे नहीं होगी। यहाँ पे लाइसोसोम पार्टिसिपेट कर रहा है क्योंकि सॉलिड पार्टिकल को डाइजेस्ट भी करना है। यहाँ पे क्या लाइसोसोम्स का कोई रोल है? नहीं है। तो यहाँ पे लाइसोसोम्स अपना कोई सिग्निफिकेंट रोल नहीं दिखाएगा। यहाँ पे लाइसोसोम्स अपना वर्क करेगा, एक फूड वैक्यूल बनाएगा, उसके अंदर हाइड्रोलाइटिक एंजाइम रिलीज करेगा ताकि इस पार्टिकल का डाइजेशन हो पाए। ओके, फाइनली ये सेल के अंदर एब्जॉर्ब हो जाएगा। ओके, बस इतनी सी आपकी फिनोमिना है cell pinocytosis and phagocytosis. Pinocytosis का ये डायग्राम आप देख सकते हो, ये जा रहा है है ना, लिक्विड कंटेंट और वेसिकल्स के फॉर्म में यहाँ पर है, ठीक है। अगर एक्स्ट्रा अमाउंट होगा तो ये वैक्यूल्स में भी स्टोर हो सकता है। वैक्यूल के बारे में आपको पता है कि अगर एनिमल सेल है तो उसमें छोटे छोटे वैक्यूल्स मिलते हैं, मोर देन टू होंगे, लेकिन अगर प्लांट सेल है तो उसमें एक बड़ा सा वैक्यूल मिलता है, है ना, जो कि सेंटर में आपको दिखाई देता है। तो यहाँ पे हमने एनिमल सेल के बारे में लिया है, तो आप यहाँ पे देख सकते हो छोटे छोटे वैक्यूल्स आपको मिलेंगे। ठीक है, तो इससे रिलेटेड कोई भी आपको क्वेरी है या डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर करें एंड फर्दर वीडियोस के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।